तो आखिरकार वो दौर आ गया है जब हर सुबह उठ के हमें ये सोचना होगा।
कि नहा ले।
यार रहने दे। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? This is RJ Akshat.
And this is RJ Priyanshi और आपने ट्यून किया है SPS Waves.
जी हाँ, SPS Waves. तो एट लास्ट विंटर्स आ गए हैं, यानी वो मौसम जब हम लोग रजाई में डुबक के खूब सारी मूंगफली खा सकते हैं, और खूब सारा आलस भी कर सकते हैं।
खूब सारे भुट्टे खा सकते हैं
<laughs> तो इसी आलस को लेके, ओ I mean इसी जोश को लेके चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड
अरे लेकिन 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 रुको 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 ज़रा रुको। इससे पहले कि हम अपना आज का एपिसोड शुरू करें, हम हमारी और अपने एस पी एस टीम की ओर से आप सभी को बहुत बड़ा वाला thank you बोलना चाहते हैं
आपके अप्रिसिएशन के लिए। और हाँ, आपका सपोर्ट ही हमारा फ्यूल है।
ओ हेलो, वो फ्यूल नहीं, वो मोटिवेशन होता है।
वही वही मीन्स आपका सपोर्ट ही हमारे लिए मोटिवेशन है और उसी मोटिवेशन को लेके हम इतनी मेहनत कर पाते हैं, इतनी कोशिश करते हैं कि हर बार कुछ नया लेके आए आप लोगों के लिए। तो चलिए इसी फ्यूल I mean इसी मोटिवेशन को लेके शुरू करते हैं आज का एपिसोड। तो आज की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एज यूजुअल हम बात करने वाले हैं कोरोना के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, Almora में फिर से केसेस बढ़ने लगे हैं। सिर्फ Almora में ही नहीं, पूरे उत्तराखंड, पूरे भारत में फिर से केसेस बढ़ने लगे हैं। लेकिन हमें इसे रोकना है। आप सभी लोग सारी सावधानियां बरतें और अमिताभ बच्चन का डायलॉग याद कर लीजिए। और हाँ, विंटर्स भी आ चुके हैं, विंटर्स के साथ कॉमन कोल्ड भी आता है। और याद रखें, कोरोना के सिम्टम्स और कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स काफ़ी कुछ एक जैसे हैं, तो इसीलिए सावधानी बरतना और ज़रूरी है। तो चलिए अब बात करते हैं हमारे फर्स्ट डे के बारे में, that is international day for the elimination of violence against women,
Which is observed on 25th of November. Violence against women and girls is one of the most widespread, persistent, and devastating human rights violations in our world today. It remains largely unreported due to the impunity, silence, stigma, and shame surrounding it. As countries implemented lockdown measures to stop the spread of coronavirus, violence against women, especially domestic violence, intensified in some countries. Calls to helplines have increased fivefold.
यह दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा 25 नवंबर को दुनिया भर में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मानना है कि महिलाओं के खिलाफ हिंसा मानवाधिकार का उल्लंघन है और इसके पीछे की वजह महिलाओं के साथ भेदभाव सहित शिक्षा, गरीबी और शांति जैसे मुद्दों से जुड़ा है। और इस बार की थीम यानी 2020 की थीम थी orange the world, fund, response, prevent and collect.
Then we celebrated National Constitution Day. Constitution Day, also known as Samvidhan Divas, is celebrated in our country on 26 November.
Every year to commemorate the adoption of the Constitution of India. On 26 November 1949, the Constituent Assembly of India adopted the Constitution of India, which came into effect from 26 January 1950. The Ministry of Social Justice and Empowerment on 19th November 2015 notified the decision of Government of India to celebrate the 26th day of November every year as Constitution Day to promote constitutional values among citizens.
और हमारे संविधान की यही विशेषता है कि इसमें सभी को शांतिपूर्वक अपनी बात रखने का पूर्ण अधिकार है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल जैसा कि आजकल हमारे किसान भाई प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी बात को शांतिपूर्वक सभी लोगों तक और पूरी सरकार तक पहुंचा रहे हैं। हमारा संविधान सेक्युलरिज्म का समर्थन करता है। विभिन्न भाषा, संस्कृति और सभ्यता को हमारे संविधान में एक रूपता दी गई है। और इस बार की संविधान दिवस के दिन हमारे स्कूल में भी एक छोटा सा प्रोग्राम रखा गया था, जिसके अंदर जितने भी एसओपी के तहत स्टूडेंट्स आए थे टेंथ और ट्वेल्थ के, और जितने भी टीचर स्टाफ था, उन सबने एक प्लेज ली।
Then the teacher staff and our respected principal ma'am took an oath of the preamble in the conference room with maintaining proper social distancing.
इसके बाद सभी स्टूडेंट्स जितने भी आए थे और टीचर्स को एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई। अब वो डॉक्यूमेंट्री हम सबको तो नहीं दिखा सकते थे, इसीलिए उस डॉक्यूमेंट्री का लिंक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में फॉरवर्ड कर दिया गया था। उस डॉक्यूमेंट्री में हमारे संविधान के बारे में बहुत सी बातें थी कि वो कैसे बना, उसने क्या-क्या कठिनाइयाँ उसके सामने आई।
Then principal ma'am conducted a webinar and conveyed a speech in the whole staff.
Then we celebrated World Television Day, which is celebrated annually on 21st of November each year. In 1996, the United Nations General Assembly declared November 21 as World Television Day.
The UN recognized television as having an increased impact on the decision making as well as being an ambassador for the entertainment industry. Television is a symbol of communication, globalization that educates, informs, entertains, as well as influences our decisions and opinions.
और इस दौर यानी कोरोना काल में टेलीविज़न एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ थी, क्योंकि हम सब घर में बंद थे और सब परेशान थे कि कैसे होगा, लेकिन टेलीविज़न एक ऐसी अकेली चीज़ थी जिसने हम सबको जोड़ के रखा। हम साथ बैठे, साथ मुस्कुराए, साथ बातें करी और सब कुछ एंजॉय किया।
Then we celebrated Tegh Bahadur Jayanti, which is celebrated on 24th of November.
गुरु तेग बहादुर, सिख धर्म के नवे गुरुजी, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी उन लोगों के लिए जो उनकी कम्युनिटी के भी नहीं थे। इसीलिए हर साल 24 नवंबर को सिख धर्म के लोग गुरु तेग बहादुर को याद करने के लिए और उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए शहीदी दिवस मनाते हैं और पूरे भारतवर्ष में इसे तेग बहादुर जयंती के रूप में मनाया जाता है।
तो अब हम बात करेंगे एक महापर्व की, जो कि है गुरु नानक जयंती। कार्तिक पूर्णिमा के दिन श्री गुरु नानक जी का जन्मदिन भी मनाया जाता है। गुरु नानक जी की जयंती या गुरु पर्व सिख समुदाय में मनाने जाने वाला सबसे सम्मानित दिन है।
गुरु नानक जी की जयंती गुरु नानक जी के जन्म को स्मरण कराती है। इसे गुरु पर्व के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है गुरुओं का उत्सव। गुरु नानक जी निहित नैतिकता, कड़ी मेहनत और सच्चाई का संदेश देते हैं। यह दिन महान आस्था और सामूहिक भावना और प्रयास के साथ पूरे विश्व में उत्साह के साथ मनाया जाता है। गुरु नानक जी का जीवन प्रेम, ज्ञान और वीरता से भरा था। तो अब मैं आप लोग को देने जा रहा हूँ एक दिल दहला देने वाली खबर, जिसे सुन के आपकी सारी मौज मस्ती बंद हो जाएगी और आपकी रूह कांप जाएगी।
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अपने हाफ ईयरलीज की।
हमारे एग्ज़ाम्स शुरू होने वाले हैं, जिसकी वजह से आप सभी की आउटिंग बंद, मज़ा मस्ती बंद, खेलना कूदना बंद, सिर्फ पढ़ाई करनी है। और इन एग्ज़ाम्स के बारे में आपको और डिटेल्स में बताएंगी हमारी exam coordinator.
Hello everyone, जैसे कि अक्षत ने आपको दिल दहलाने वाली न्यूज़ सुना ही दी है कि आपके एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं, तो उसकी डिटेल्स मैं आपको बताने जा रही हूँ। First to ninth UT second fifteen दिसंबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं। टेंथ एंड ट्वेल्थ के प्री बोर्ड एट्थ दिसंबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं and eleventh half yearly exams fifth दिसंबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें हमारे IT experts handle करेंगे न्यू टेक्नोलॉजी के साथ। तो बी केयरफुल और अच्छे से अपनी पढ़ाई करना। All the best.
Thank you ma'am, आपने हमें इन्फॉर्मेशन दे दी। और आप सभी लोग एकदम तैयार हो जाइए, अपने आप को झोंक दीजिए, अपने एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छा परफॉर्म कीजिएगा।
So, coming to National Epilepsy Day. In India, November 17th is observed annually as National Epilepsy Day to create awareness about epilepsy, its symptoms, diagnosis, and treatment options.
बाकी सब तो ठीक है, ये आखिर एपिलेप्सी होता क्या है?
Okay, so what is epilepsy? Epilepsy is a neurological condition that is characterized by signs and symptoms like seizures, temporary confusion, a staring spell, loss of awareness, fear, anxiety, etc., affecting people of any age, gender, or geographical belonging. Epilepsy has no identified cause.
But doctors believe that certain factors including genetic influence, head trauma, prenatal injury, autism, etc., can potentially contribute to the onset of the condition.
Okay okay, तो अगर मैं आसान शब्दों में बताऊं तो एपिलेप्सी को हम हिंदी में मिर्गी भी कहते हैं। इसके सिम्टम्स, इसके साइन से आप लोग अच्छी तरह से वाकिफ़ होंगे। इसमें दौरे पड़ते हैं, डर लगता है, एनजाइटी, डिप्रेशन, ये सब इसके कॉमन सिम्टम्स हैं। और बहुत बड़ी बात कि ये बिल्कुल भी कम्युनिकेटिव नहीं है, मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान को नहीं हो सकती है। लेकिन डॉक्टर्स का मानना है कि इसके कॉज या तो जेनेटिक हो सकते हैं, या फिर सर पे चोट लगी है, या फिर प्री नाटल इंजरीज यानी इंजरीज बिफोर द बर्थ, इन सब की वजह से ये हो सकता है।
तो इसी के साथ हमारे आज के एपिसोड की सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको दे चुके हैं और वक्त आ चुका है आपसे विदा लेने का।
और जाते जाते हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि सर्दियों का मज़ा लीजिए और किसी की भी रजाई में अपने ठंडे ठंडे पैर लगाने की ज़रूरत बिल्कुल ना करें।
और अगर कोई आपके ठंडे ठंडे पैर लगाना चाहे तो उसे मुंह तोड़ जवाब दीजिए।
और मजाक को साइड में करते हुए एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, उसकी तैयारी अच्छे से करिए। हम दोनों की दुआ है कि आप सब अच्छे नंबर से पास हो जाएं।
बाकी खाते पीते रहिए रजाई में बैठ के और stay home,
stay safe, stay सुरक्षित और सर्दियों के लिए स्टे आलसी।
स्टे आलसी।
तब तक के लिए this is RJ Akshat
And this is RJ Priyanshi.
और हम आपसे मिलेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय।